नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा anglo kuki war के बारे में। आज से लगभग एक सदी पहले हुई ये लड़ाई आज भी कंट्रोवर्शियल है। इसके पीछे क्या रीजंस हैं, इस लड़ाई का इतिहास क्या है, बैकग्राउंड क्या है, इन सब बातों को हम जानेंगे, चर्चा करेंगे। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे महिपाल राठौड़ हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर। और इसी नाम से मेरा टेलीग्राम चैनल भी है जहां पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करने को मिल जाएंगे। StudyIQ एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है UPSC IAS exam की तैयारी करने वालों के लिए। इस कोर्स की मदद से आप घर बैठे आईएएस exam की तैयारी कर सकते हैं और इस कोर्स पर ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। तो जल्द से जल्द डाउनलोड करें StudyIQ app और इस स्मार्ट कोर्स को चेकआउट करें। तो एक साल पहले अक्टूबर 2019 में इस anglo kuki war को लेकर एक कंट्रोवर्सी हुई थी और कुछ हद तक ये कंट्रोवर्सी 2020 में भी कंटिन्यू हुई है। हालांकि मैं ये स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि कोई बड़ी कंट्रोवर्सी नहीं है इसको लेकर इस वक्त, लेकिन 2019 में ज़रूर ये कंट्रोवर्शियल था और इसलिए मैं चाहता हूं कि इस टॉपिक को मैं हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करूं और आपको पता चले कि ये पूरा मुद्दा क्या है। अब anglo kuki war में सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि kuki ट्राइब कौन है, कहां पर रहते हैं। तो ये एक टिपिकल kuki ट्राइब का फोटोग्राफ मैं आपको दिखा रहा हूं। हो सकता है कि एग्जैक्टली ऐसा पहनावा अब नहीं हो, लेकिन ये एक रिप्रेजेंटेटिव पिक्चर है। और kuki ट्राइब एक मार्शल ट्रेडिशन वाली ट्राइब है जो भारत के उत्तर पूर्वी हिस्सों में पाई जाती है। अब इसमें भी जो मेजर इनके पॉपुलेशन सेंटर्स हैं वो मणिपुर में हैं, लेकिन पहले ये kuki ट्राइब काफ़ी बड़े एरिया में फैली हुई थी और आज भी कुकीज़ म्यांमार, बांग्लादेश के चितगोंग हिल्स और भारत के मणिपुर और मिजोरम जैसे राज्यों में और त्रिपुरा में भी कुछ हद तक देखे जाते हैं रहते हुए। तो kuki ट्राइब का एरिया जो है वो तीन देशों के बीच में अब फ्रेगमेंट हो चुका है, इंडिया, म्यांमार और बांग्लादेश। अब इनकी जो हिस्ट्री है उसको लेकर जो मेन कंट्रोवर्सी है वो नगाज और कुकीज़ के बीच में है, क्योंकि देखिए कुकीज़ म्यांमार वाले एरिया से आज का जो मणिपुर का रीजन है वहां पर आकर सेटल हुए थे। कब सेटल हुए थे, मेजर कंट्रोवर्सी उसको लेकर है। कुछ हिस्टोरियंस का मानना है कि बहुत पहले आ गए थे, may be around eleven twelfth century, और एक मोस्ट एक्सेप्टेड व्यूज जो नागाज के बीच में है वो ये है कि ये एटीन्थ या नाइनटीन सेंचुरी में आए हैं या फिर समटाइम अराउंड एटीन सिक्सटीज आए थे और इन्हें यहाँ पर मणिपुर के राजाओं द्वारा शरण दी गई थी म्यांमार से जब ये यहाँ पर आए थे। लेकिन कुकीज़ कहते हैं कि हम बहुत पहले से रह रहे हैं। अब एग्जैक्ट हिस्ट्री इसको लेकर नहीं है, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसको स्टार मार्क किया है। तो जब कुकीज़ आकर मणिपुर के एरिया में सेटल हुए तो ये उन गांवों में सेटल हुए जहां पर नगाज भी रहते थे और तभी से इन दोनों के बीच में कुछ क्लैशेस रहे हैं शुरुआत से। अब जो कुकीज़ का आज मेजर पॉपुलेशन सेंटर है वो मणिपुर में जो पहाड़ी एरिया है वहां पर है। तो अगर आप मणिपुर का मैप देखें, ये मणिपुर स्टेट है जो रेड कलर में बाउंड्री आपको नजर आ रही है। इसमें आप अगर ध्यान दें तो यहाँ पर बीच में एक प्लेन एरिया है, तो ये कहलाती है इम्फाल वैली। ये काफ़ी प्लेन्स वाला एरिया और यहाँ पर मेतीज रहते हैं। तो Meiteis are mostly living in Imphal valley plains area, जो एरिया वाइज छोटा है लेकिन पॉपुलेशन यहीं पर है। अप्रॉक्सीमेटली 60% पॉपुलेशन मेती है जो यहाँ पर रहती है।
और इम्फाल वैली के चारों तरफ जो ये पहाड़ आपको नजर आ रहे हैं इनमें रहते हैं कुकीज और नगास। तो इन्हीं एरियाज में जब कुकीज सेटल हुए यहाँ पर आकर, तो उसके बाद से एक कंट्रोवर्सी है थोड़ी सी। नगास कहते हैं कि ये हमारा एंसेस्ट्रल लैंड है। अब आप जानते ही होंगे कि नगास ग्रेटर नागालैंड या फिर नागालिम की डिमांड कर रहे हैं, जिसमें नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल, असम के भी कई एरियाज डिमांड किए जाते हैं। वैसी ही एक डिमांड कुकीज़ के द्वारा भी करी जा रही है। तो कुछ ग्रुप्स हैं जो कहते हैं कि हमें भारत में एक अलग स्टेट दे दो या फिर सेमी ऑटोनॉमस स्टेटस दे दिया जाए। कुछ ग्रुप्स ऐसे भी हैं जो म्यांमार, भारत के जो kuki एरियाज हैं उनको यूनाइट कर कर एक kuki स्टेट अलग से बनाना चाहते हैं। तो कुल मिलाकर ये जो kuki स्टेट की डिमांड है ये ऑब्वियसली नागालिम के साथ ओवरलैप करती है। अब कुकीज़ और ब्रिटिशर्स की टकराव की कहानी शुरू होती है 19वीं सदी में। 1826 में बर्मा को हराकर अंग्रेजों ने एक ट्रीटी साइन करवाई उनसे, ट्रीटी ऑफ यांडबो, जिसके तहत आज का जो भारत का मणिपुर, नागालैंड और मिजोरम जैसे एरियाज हैं, काफ़ी बड़ा एरिया जो बर्मा के ओवरऑल कंट्रोल में था वो ब्रिटिश कंट्रोल में या स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में आ गया। ठीक है, मैं बहुत शब्दों को यहाँ पर ध्यान से बोलना चाहता हूँ। एग्जैक्टली कंट्रोल में नहीं आया था क्योंकि ब्रिटिशर्स का डायरेक्ट कंट्रोल पहाड़ी एरिया में तो था नहीं, वो केवल जो प्लेन्स एरिया है वहां पर अपना कंट्रोल स्थापित कर पाए थे एक बहुत लंबे समय तक। पहाड़ों पर उनका डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल नहीं था। जो ट्राइबल हिल्स जिन्हें ब्रिटिश कहते थे या लुशाई हिल्स कहते थे, ये मोर और लेस वैसे ही छोड़ दिए गए जैसे ये पहले चलते थे, उनका एडमिनिस्ट्रेशन उनके ट्राइबल चीफ्स के द्वारा किया जाता था। लेकिन इसी समय में कुकीज़ और ब्रिटिशर्स के बीच में टकराव हुआ। कुकीज़ कई बार ब्रिटिश एरियाज में रेड्स के लिए जाते थे और इन्हीं रेड से बचने के लिए धीरे धीरे ब्रिटिशर्स ने वहाँ पर अपनी एक कचार लेवी खड़ी करी, फिर उसका नाम दे दिया गया असम राइफल्स 1917 में जाकर। तो इस तरह से उन्होंने अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ बढ़ाना स्टार्ट किया। लेकिन ब्रिटिशर्स को ये समझ में आ गया कि केवल प्रोटेक्शन से कुछ नहीं होगा, अपना कंट्रोल इन पहाड़ी एरिया में, नगा और kuki वाले एरिया में कंट्रोल स्थापित करना होगा, तभी ये रेड्स रुकेंगी। और धीरे धीरे अंग्रेजों ने वही किया। फिर आते हैं वर्ल्ड वॉर वन पर। वर्ल्ड वॉर वन 1914 से शुरू होता है और उस समय ब्रिटिशर्स को वॉर एफर्ट में मदद के लिए इंसानों की ज़रूरत थी। तो भारत जैसी कॉलोनीज से बहुत सारा लेबर भेजा गया, सोल्जर्स भेजे गए। उसी समय मणिपुर के राजा को ब्रिटिशर्स ने कहा कि हमें नॉन कॉम्बैटेंट्स चाहिए, यानी ऐसे लोग जो लड़ेंगे नहीं बल्कि जो वॉर एफर्ट में दूसरा काम होता है उसमें हाथ बटाएंगे, तो उसके लिए हमें आप आदमी भेजिए। तो मणिपुर के जो राजा थे उन्होंने ऑर्डर दिया कि रिक्रूटमेंट होगा। रिक्रूटमेंट किसके लिए होना था? इंपीरियल लेबर कोर के लिए। तो इस लेबर कोर का काम मेनली होता था लॉजिस्टिक्स प्रोवाइड करना, कहीं पे कंस्ट्रक्शन एटसेट्रा की ज़रूरत है, जो लॉजिस्टिक्स की लाइंस होती हैं उनमें सहायता देना, बेसिकली लड़ाई के अलावा जो दूसरे काम होते हैं उसमें सहायता चाहिए थी। तो अब इस इंपीरियल आर्मी लेबर कोर के रिक्रूटमेंट में नगास को रिक्रूट किया गया और दूसरों को भी रिक्रूट किया गया, लेकिन कुकीज़ ने मना कर दिया। kuki चीफ जो थे पहाड़ों में रह रहे थे, उन्होंने मना कर दिया मणिपुर के राजा को कि हम इसमें रिक्रूटमेंट में साथ नहीं देंगे, हम अंग्रेज़ों के लिए जाकर नहीं काम करना चाहते हैं। तो अंग्रेज़ इससे काफ़ी नाराज़ हुए, उन्होंने kuki ट्राइब्स के खिलाफ एक जंग का ऐलान सा कर दिया। वैसे टू बी ऑनेस्ट जो ऐलान था वो kuki चीफ्स के द्वारा किया गया था, अंग्रेज़ों के द्वारा नहीं। तो ये लड़ाई 1917 में शुरू होती है because of this recruitment.
अब यहाँ से ही हिस्ट्री में थोड़ा सा प्रॉब्लम शुरू होता है, हिस्ट्री लिखने में, ठीक है। हिस्ट्री एक्चुअली जो हुआ है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर नगाज जो हैं वो ये कहते हैं कि लड़ाई का कारण क्या था कि ये लेबर कोर में रिक्रूट नहीं होना चाहते थे, तो ये अंग्रेजों के बीच और अंग्रेजों और kuki के बीच में लड़ाई नहीं हुई, ये केवल एक रेबेलियन था because ये लेबर कोर में शामिल नहीं होना चाहते थे। जबकि कुकीज कहते हैं कि हम अपने होमलैंड के लिए, अपनी आज़ादी के लिए लड़े थे। तो कुकीज का ये कहना है कि हम रिक्रूट इसलिए नहीं होना चाहते थे क्योंकि हमें हमारी आज़ादी चाहिए थी, we wanted our independence for our homeland. लेकिन नगाज का ये कहना है कि पहली बात तो कुकीज का ये होमलैंड ही नहीं है, होमलैंड तो ये हमारा है, नगाज का है। और दूसरी बात, ये एक रेबेलियन था, एक विद्रोह था, क्योंकि ऑफिशियल ब्रिटिश हिस्ट्री में भी इसे एक विद्रोह कहा गया था। तो अब जिसने हिस्ट्री लिखी है उसके अनुसार इसका नाम अलग अलग है। आप कहीं पर इसको लिखा हुआ पाएंगे ग्रेट kuki रेबेलियन के रूप में, कहीं पर kuki अपराइजिंग, कहीं पर anglo kuki war या कहीं पर जो गाल। तो ये जो लड़ाई है ये 1917 में शुरू हुई। 1918 आते आते ब्रिटिश इंडियन आर्मी को बुलाना पड़ा। पहले लड़ाई में असम राइफल्स और बर्मा मिलिट्री पुलिस को डिप्लॉय किया गया था, लेकिन जैसे जैसे ब्रिटिश आर्मी आती गई वैसे वैसे कुकीज़ को ज़्यादा नुकसान होने लगा। जो भी लड़ाई हुई थी वो शॉर्ट शार्प स्कर्मिशेस थी दोनों आर्मीज के बीच में, और कुकीज़ यहाँ पर गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स पर रिलाई करते थे क्योंकि ये पहाड़ों में रहने वाले लोग हैं और वहीं उसी में ये ज़्यादा पारंगत थे। लेकिन अल्टीमेटली ब्रिटिश आर्मी के नंबर्स के सामने kuki मिलिशियाज नहीं टिक पाए और उन्हें फाइनली सबड्यू कर लिया गया। यानी kuki जो ट्राइब्स थी जिन्होंने ये बगावत करी थी एक तरह से, या फिर ये जंग का ऐलान किया था, उन्हें सबड्यू कर लिया गया ब्रिटिश आर्मी के द्वारा। और ब्रिटिश ने यहाँ पर बहुत ही सख्त पनिशमेंट उनके खिलाफ लागू करी, कलेक्टिव पनिशमेंट दी गई। यानी कि ऐसा नहीं है कि जो लड़ाई में पकड़ा गया सोल्जर है उसे पनिशमेंट मिलेगी, नहीं, जो पूरी kuki पॉपुलेशन थी उन्हें फोर्स्ड लेबर में भेजा गया, उनकी कई आबादियों को शिफ्ट कर दिया गया। जैसे आज जो त्रिपुरा साइड में जो कुकीज़ हैं वो ऐसा कहा जाता है कि इसी kuki रेबेलियन के बाद में या फिर anglo kuki war के बाद में उन्हें वहां पर भेजा गया था। तो इनकी आबादी को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया गया और कई जगह इन्हें कैंप्स में रखा गया पाँच साल तक, जहां पर इनसे हार्ड लेबर करवाया गया। इसी तरह के एक कैंप की फोटो है, ये असम में एक कैंप में फोटो लिया गया था जहां पर kuki ट्राइब्समैन को इस जेल में या वर्क कैंप में रखा गया है। उसके बाद ब्रिटिश ने एक और पॉलिसी करी कि इन्हें डिसआर्म कर दो, इन्हें हथियार रखने की अनुमति हटा दी गई, तो कुकीज़ हथियार नहीं रख सकते थे या किसी भी तरह का मार्शल ट्रेडिशन नहीं कर सकते थे फॉलो। इस तरह की पॉलिसी ब्रिटिशर्स ने लॉन्च कर दी। अब इसी लड़ाई के सौ साल होने पर कई kuki एरियाज में या गांवों में इस तरह के पत्थर लगाए गए, स्टोन लगाए गए to commemorate the hundred years war, यानी कि सेंटेनरी सेलिब्रेशन था उसी के लिए उन नाइनटीन सेवनटीन से ही, I am sorry two thousand seventeen से ही ये प्रोग्राम चल रहे थे। कई गांवों में anglo kuki war को कमेमोरेट किया जा रहा था और इस पर आप कुछ शब्द पढ़ेंगे, in defence of our ancestral land and freedom.
इसको लेकर नगाज नाराज हो गए। तो उन्होंने कुकीज़ ने जो ये मेमोरियल स्टोन लगवाए थे, नगाज ने कहा कि ये गलत है, इसे नहीं लगवाना चाहिए, क्योंकि आप एंसेस्ट्रल लैंड कैसे क्लेम कर सकते हो? एंसेस्ट्रल लैंड तो हमारा है, नगाज का है, आप तो डेढ़ सौ साल पहले आए हो, आप इसलिए लड़ रहे थे अंग्रेजों से क्योंकि आपको रिक्रूट नहीं होना था आर्मी में, जबकि कुकीज़ का कहना है कि हम अपने होमलैंड के लिए लड़ रहे थे। और अल्टीमेटली मणिपुर की सरकार ने जो नगाज का स्टांस है एक तरह से इनडायरेक्टली उसी को एक्सेप्ट किया। और ऑफिशियल रीज़न देखो ये था कि कुछ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हो सकती है, इसलिए मणिपुर गवर्नमेंट ने ये ऑर्डर किया कि गांव से ये स्टोन मेमोरियल्स हटाए जाएं। कई गांवों से हटाए भी गए थे। इसको लेकर लास्ट ईयर मेन कंट्रोवर्सी हुई थी। और नगाज ने ऑफिशियली यही कहा था कि ये anglo kuki war नहीं है, आप इसको बताओ लेकिन एक kuki रेबेलियन की तरह। तो नगाज का ये कहना है कि कुकीज़ हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट कर रहे हैं, मणिपुर की हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट कर रहे हैं। कई जगहों पर इस तरह के जो मेमोरियल स्टोन्स थे उन्हें डिसफिगर भी किया गया है। आप देख सकते हैं इस फोटो के अंदर ये एक डिसफिगर्ड स्टोन है। इसको लेकर अब 2020 में थोड़ी सी कंट्रोवर्सी फिर से हो रही है, क्योंकि इस बार एन बीरेन सिंह जो मुख्यमंत्री है मणिपुर के, उन्होंने कहा कि मैं ऑनलाइन इनॉग्रेट करूंगा इस तरह का एक मेमोरियल स्टोन, जबकि kuki ग्रुप्स कह रहे हैं कि अब तो सेंटेनरी पूरी हो गई, 1919 से 2019 में 100 साल हुए थे, आप 2020 में क्यों इनॉग्रेट कर रहे हो? और जिस मेमोरियल स्टोन को एन बीरेन सिंह इनॉग्रेट कर रहे हैं उसको लेकर भी kuki ग्रुप्स कह रहे हैं कि उस पर यह नहीं लिखा हुआ है कि हम अपनी आज़ादी के लिए या फिर इंडिपेंडेंस के लिए या एंसेस्ट्रल लैंड के लिए लड़े, उसमें ऐसा ही लिखा हुआ है कि हम केवल रेबेलियन था या रेबेलियन के रूप में ये लड़ाई हुई थी। तो kuki ग्रुप्स बेसिकली मणिपुर के मुख्यमंत्री को कह रहे हैं कि सेंटेनरी सेलिब्रेशन पूरा हो चुका है, अब इस तरह के इनॉग्रेशन की कोई आवश्यकता नहीं है। आई होप आपको लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा हो। Thank you very much for watching this. Have a great day.